यहां पर देखिए क्या कह रहा है ये, क्या चाहता है ये। आपसे कहा है कुछ टॉफियां 175 स्टूडेंट्स में बराबर बराबर बांटी जानी थी, ये प्लानिंग थी, लेकिन क्या हुआ 35 स्टूडेंट्स एब्सेंट हो गए, इसलिए प्रत्येक बच्चे को चार चार टॉफी ज्यादा मिल गई। तो हमसे पूछा है बताइए एक बच्चे को कितनी टॉफी मिली। तो देखिए क्या होता है, इस क्वेश्चन को मैं पहले आपको सेट कराता हूं, फिर हम चल रहे हैं इसको सॉल्व करेंगे। मैं यदि आपने देखा होगा जब आप छोटे थे स्कूल में हम जो है टॉफी डिस्ट्रीब्यूट किया करते थे बर्थडे पर, तो आपको कल टॉफी डिस्ट्रीब्यूट करनी है, तो आप क्या करेंगे, आपका जो है प्लानिंग क्या होगी वो सुनिए। आप क्या करने वाले हैं, आज आप ये पता करेंगे कि टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं। आप पहले स्टूडेंट्स की काउंटिंग करने वाले हैं। आपने टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पता कर लिया, गिन लिया, फिर आपने ये प्लान तय किया, ये प्लान बनाया कि हम एक स्टूडेंट को कितनी टॉफी देने वाले हैं, एक दो पांच कुछ तो हमने तय किया होगा। हमने ये पता कर लिया कि हमें कितनी टॉफियां देनी है। फिर क्या करेंगे, हम एक बच्चे को जितनी टॉफी हम देना चाहते हैं उससे इंटू कर लेंगे किसमें, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट में। तो क्या मिल जाएगा हमें, टोटल टॉफी कितनी हमें लानी है ये पता चल जाएगा। चल जाएगा, ठीक चल रहा है यहां तक कुछ? चलिए करें शुरू। आपसे कहा है सबसे पहले कि कुल टॉफियां 175 बच्चों में बराबर बराबर बांटी जानी थी, तो टोटल स्टूडेंट कितने हो गए, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितना दिया है आपको, 175, यही था। फिर आपसे क्या कहा है, 35 बच्चे जो है एब्सेंट हो गए। एब्सेंट कितने, एब्सेंट हो गए 35। तो ये बताओ प्रेजेंट कितने, प्रेजेंट कितने हो गए सर, 175 से ये 35 माइनस कर लो, कितना आ जाएगा 140। ये क्या है, ये प्रेजेंट है, 140 प्रेजेंट है। अब आपसे कहा है कि जो है कुछ लोग एब्सेंट हो गए और उनके एब्सेंट होने के कारण प्रत्येक बच्चे को चार चार टॉफी ज्यादा मिली। क्या हुआ, आपने कैलकुलेट कर लिया कि कल हमें इतनी टॉफी लेकर आना है, आप टॉफी लेकर आ गए, ठीक है ना, टॉफी लेकर आए और आपने जो प्लानिंग की थी उसके अकॉर्डिंग आपने टॉफी बांटना शुरू कर दिया। आपने टॉफी बांटना शुरू किया। अब टॉफी बांटने के बाद आपने देखा कि आपके पास कुछ टॉफियां एक्स्ट्रा बच गईं, आपके पास एक्स्ट्रा टॉफी बची, तो आपने ये डिसीजन लिया कि जो बच्चे आए हैं उन्हीं में ये टॉफियां बांट दी जाएं। जब आपने इन टॉफियों को बांटना शुरू किया तो जो बच्चे आए हैं, जो स्टूडेंट प्रेजेंट हैं, उनके हिस्से में चार चार टॉफियां आई। कितनी आई? चार चार आई। तो ये बताओ एक्स्ट्रा टॉफी बची कितनी थी?
एक्स्ट्रा टॉफी कितनी बची थी भाई? एक बच्चे के हिस्से में चार आई हैं, कितने बच्चे? 140। 140 के हिस्से में चार चार कितना हो जाएगा? 560। टोटल कितना आया? 560। ये 560 क्या है? ये एक्स्ट्रा टॉफी हैं जो बच गई थी और हमने प्रेजेंट बच्चों में ही बांट दी। कितनी टॉफियां हैं? 560। अब मुझे एक बात बताइए, ये टॉफियां बची क्यों थी? क्यों बची थी? क्योंकि कुछ बच्चे नहीं आए हैं। कितने बच्चे नहीं आए हैं? 35 नहीं आए हैं। यही बोला है, एब्सेंट कितने हैं? 35। ये नहीं आए तो इन्हीं का तो हिस्सा था ये 560। ये 560 टॉफियां जो है ये किसके हिस्से की टॉफियां थी? उन 35 स्टूडेंट्स के हिस्से की थी जो नहीं आए हैं। तो यदि ये उनके हिस्से की थी तो हम ये पता कर सकते हैं कि जो बच्चा नहीं आया उस एक बच्चे को कितनी टॉफी मिलनी थी। तो ये जो है 35 बच्चों का हिस्सा है, 35 स्टूडेंट्स का हिस्सा कितना बन रहा है? 35 स्टूडेंट्स का हिस्सा है कितना? 560। तो ये बताओ एक बच्चे को कितनी मिलनी चाहिए? एक स्टूडेंट का हिस्सा क्या बन रहा है? एक स्टूडेंट्स का हिस्सा क्या बन जाएगा? एक स्टूडेंट का हिस्सा बन जाएगा 560 डिवाइड बाय 35, यही बनने वाला है। देखो कट रहा है क्या, कुछ कट जाएगा। 7 से 5 बार, 7 से 8 बार, फिर 5 से कितना आ रहा है एक बार और 6 बार। कितनी टॉफी मिलनी थी? 16 16 टॉफी मिलनी थी। किसको? सभी को। भाई जो नहीं आए उनको 16 16 मिलनी थी, तो जो आए हैं उनको भी 16 मिलनी थी। तो एक आंसर हमारे पास आया, कितनी टॉफी मिलनी थी? जो है मिलनी थी कितनी कितनी? 16 16 मिलनी थी। कितनी? 16 16 टॉफियां। कितनी मिलनी थी? 16 16 टॉफी। लेकिन क्या अभी 16 16 मिली है? नहीं सर, अभी 16 16 नहीं मिली, अभी तो चार ज्यादा मिली हैं। अभी क्या हुआ है? चार चार ज्यादा। अभी क्या हुआ है वर्तमान में, प्रेजेंट में जो है चार चार ज्यादा मिली हैं, चार चार ज्यादा मिली हैं, चार चार एक्स्ट्रा मिली, एक्स्ट्रा मिली ना, तो मिली कितनी? 16 मिलनी थी सर, और चार चार एक्स्ट्रा मिली, कितनी मिलेंगी? 20 टॉफी मिलेंगी। कितनी टॉफी मिली? 20 टॉफी मिली। यदि आपसे ये पूछता कि कितनी टॉफी मिलनी थी तो हमारा जवाब होता 16 16, मतलब 16 16 टॉफियां जो है एक बच्चे को मिलनी थी। लेकिन अभी क्या हुआ है, कुछ बच्चे नहीं आए, इसलिए जो बच्चे आए हैं उनको चार चार टॉफी और एक्स्ट्रा मिल गई। तो एक बच्चे के हिस्से में कितनी आएंगी? 20 टॉफियां आएंगी। चलें आगे, चलिए देखते हैं नेक्स्ट सेम क्वेश्चन है, बनाया जाए फटाफट। क्या कहा है, गणतंत्र दिवस पर 450 बच्चों में 450 स्टूडेंट्स हैं, उनमें मिठाइयां बांटनी हैं। तो कहा है 150, 150 बच्चे एब्सेंट हो गए, तो जो बच्चे आए हैं उन्हें तीन तीन मिठाई ज्यादा मिल गई। तो बताइए एक बच्चे को कितनी मिठाई मिली? तो बनाइए, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, फटाफट जवाब दीजिए क्या आएगा। सबसे पहले मैं बात कर लूं टोटल स्टूडेंट की, तो टोटल स्टूडेंट कितने हैं? कितने हैं? 450। फिर क्या बोला है, एब्सेंट कितने, एब्सेंट कितने हो गए? 150। तो प्रेजेंट कितने हो गए? डिफरेंस देख लो कितना आ रहा है, 300, 300 आए। अब एक बच्चे को एक्स्ट्रा कितनी मिली? तीन तीन। तो यहां से क्या निकाल सकते हैं हम? एक्स्ट्रा टॉफी। तो भाई एक्स्ट्रा जो है वो कितनी मिली है? तीन तीन मिली है। तो 300 बच्चों में तीन तीन जब एक्स्ट्रा मिलेगी तो कितनी टॉफी बनी? 900, 900 बनेगी, 900 बनेगी सर। ये 900 है किसका हिस्सा? उन 150 बच्चों का जो नहीं आए। तो 150 बच्चों का हिस्सा, 150 स्टूडेंट का हिस्सा कितना है? 900। कितना है? 900। यही चल रहा है। तो एक बच्चे का हिस्सा क्या बनेगा? तो एक स्टूडेंट का, एक स्टूडेंट का हिस्सा क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा सर 900 में डिवाइड लगा दें, किसका? जो नहीं आए। कितने नहीं आए? 150। देखो कट रहा है क्या कुछ? कट जाएगा, 0 से 0 खत्म, 15 से 6 बार, यही आएगा। तो प्रत्येक बच्चे को कितनी कितनी टॉफी मिलनी थी? 6 6 मिलनी थी। तो प्रत्येक स्टूडेंट को, प्रत्येक बच्चे को कितनी कितनी मिलनी थी? प्रत्येक बच्चे को छह छह टॉफी मिलनी थी। कितनी कितनी मिलनी थी? छह छह टॉफी मिलनी थी, ठीक है ना, छह छह टॉफी मिलनी थी। ये कंडीशन बनी थी पहले, प्लानिंग थी ये, लेकिन अभी मिली ज्यादा है। और मिली कितनी है? मिली है कितनी? तीन तीन ज्यादा। तो छह छह मिलनी थी और तीन तीन ज्यादा, तो कितनी मिली है? नौ नौ। एक बच्चे को नौ टॉफी मिली है। कितनी मिली है? नौ टॉफी मिली है, ठीक है ना। ये नाइन माइनस नाइन नहीं था, ये नौ नौ टॉफी लिखा है, ठीक है ना। कि एक बच्चे को कितनी? नौ नौ टॉफी मिली है। चलें आगे, चलिए देखा जाए नेक्स्ट, बना लोगे? चलो देखो जरा इसको बनाओ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा फिर आंसर दीजिए क्या आएगा। देखिए बनाइए क्या बनने वाला है, क्या आंसर आने वाला है। आपसे कहा है यदि एक तालाब को बारिश के पानी से भरने में 40 डेज लगते हैं, 40 दिन में तालाब फुल हो जाता है, तो कह रहा है यदि पानी का स्तर प्रतिदिन दोगुना होता है, पानी का जो लेवल है वो पर डे 2 टाइम्स होता जाता है, 2 से मल्टीप्लाई होता जाता है, तो कहा है इस तालाब के 1/4 हिस्से को भरने में कितना समय लगेगा। तो लगाइए जरा लॉजिक, लॉजिकल क्वेश्चन है। आपसे कहा है पर डे क्या होता है? डबल होता है, पर डे डबल होता है।
पर डे डबल होता है और फुल कब होता है? 40 दिन में फुल होता है। कब फुल होता है सर? फोर्टीन्थ डे जो है, फोर्टीन्थ डे जो है ये तालाब क्या होगा? फुल हो जाएगा। होगा फुल, फोर्टीन्थ डे ये फुल हो जाएगा। तो ये बताओ मुझे थर्टी नाइन्थ डे जो था तब तालाब कितना भरा होगा? कितना भरा होगा तालाब? सर भरा होगा हाफ। क्यों भरा होगा हाफ? क्योंकि अगले दिन डबल हुआ होगा ना। आपसे बोला है कि प्रत्येक दिन क्या होता है? डबल हो जाता है। तो यदि 40 दिन में फुल होता है तो थर्टी नाइन्थ डे क्या होगा? हाफ भरा होगा। क्यों सर हाफ क्यों? क्योंकि थर्टी नाइन्थ डे यदि आधा तालाब भरा था तो अगले दिन डबल होकर पूरा फुल हो गया होगा। होगा ऐसा? यही लॉजिक चल रहा है। हमसे कहा है कि पर डे क्या होता है? डबल हो जाता है। तो यदि 40 दिन में फुल होता है तो थर्टी नाइन्थ डे जो रहा होगा, उनचालीसवां दिन जो रहा होगा, उनचालीसवें दिन तालाब भरा होगा आधा और चालीसवें दिन दो गुना होकर फुल हो गया होगा। अच्छा ये कंडीशन है तो थर्टी एट्थ डे की कंडीशन बता दो क्या आएगी। थर्टी एट्थ डे क्या हालात रहे होंगे? सर आधे का भी आधा रहा होगा। आधे का आधा कैसे निकलेगा? वही वन बाय टू का आधा मतलब वन बाय टू कितना हो जाएगा? वन बाय फोर। कितना भरा होगा? वन बाय फोर। और हमसे पूछा भी क्या है? वन बाय फोर, यही पूछा है वन फोर्थ। तो वन फोर्थ भरने में कितना समय लगा होगा? तालाब का वन फोर्थ भरने में कितना समय लगा होगा? तो लगेगा थर्टी एट डेज। कितना लगेगा? थर्टी एट। और थर्टी एट से जब थर्टी नाइन पर जाएंगे तो वन फोर्थ का डबल हो जाएगा। वन फोर्थ का डबल क्या होता है? हाफ। और फिर हाफ का डबल क्या होगा? फुल। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? बहुत ही सिंपल है। आंसर क्या बन रहा है हमारा? आंसर बनेगा थर्टी एट डेज। कितना समय लगेगा? थर्टी एट डेज लगेंगे। अड़तीस दिन में जो है तालाब कितना भर जाएगा? वन फोर्थ भर जाएगा। और थर्टी नाइन्थ डे जो है वो कितना हो जाएगा? हाफ हो जाएगा। और फोर्टी नंबर का जो डे आएगा उस दिन क्या होगा? तालाब फुल हो जाएगा। चलें आगे, चलिए देखा जाए नेक्स्ट। देखिए इसको बनाइए। क्या कह रहा है कि एक गेंद है, एक गेंद जो है कुछ ऊंचाई से गिरती है और जब गिरती है तो क्या होगा? धरती से टकराएगी, जमीन से टकराएगी और बाउंस लेगी। पहला जो उछाल लेती है वो लेती है अपनी हाइट का थ्री फोर्थ, और फिर जब जमीन से टकराती है दोबारा तो फिर अपनी हाइट का थ्री फोर्थ, फिर जमीन से टकराएगी, फिर हाइट का थ्री फोर्थ, और धीरे धीरे उसकी ऊंचाई घटती जाएगी। जैसे ये कोई हाइट थी, ये कोई हाइट है, आपने बॉल को बाउंस किया, यहां से आपने जो है बॉल को गिराया, बॉल नीचे आई, जंप किया, फिर ऊपर आई, फिर जंप किया, नीचे गई, ऐसे, फिर जंप करेगी, फिर जंप करेगी, ये चलता जाएगा, घटती जाएगी धीरे धीरे, यही चल रहा है ना, ऐसे बाउंस हो रही है। तो आप देखिए क्या कहा है कि एक गेंद जो है कुछ ऊंचाई से गिरती है तो धरती से टकराकर थ्री फोर्थ भाग तक उछलती है। यदि किसी 32 मीटर, कहां से गिराना है उसको, 32 मीटर ऊंचे खंबे से ऊंचाई से गिराना है, तो कहा है कि अपने तीसरे उछाल में, है ना, थर्ड बाउंस में कितना जो है डिस्टेंस तय कर लेगी, कितनी हाइट तय कर लेगी। तो चलिए की जाए शुरुआत, करते हैं सर शुरुआत। हाइट कितनी है, 32 से बॉल को फेंक दिया, फेंका 32 से फेंका, जमीन से टकराई, पहला बाउंस लिया, कितना आएगा, थ्री फोर्थ, यही आएगा, पहला बाउंस लिया, कितना आएगा, थ्री फोर्थ। फिर नीचे गई, जमीन से टकराई, फिर बाउंस लिया, कितना लिया, थ्री फोर्थ। फिर जमीन से टकराई, फिर बाउंस लिया, कितना लेगी, थ्री फोर्थ, यही लेगी, ये लेगी। अब क्या करना है आपको, देखो कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, चार से आठ बार, फिर चार से दो बार, यही होगा, फिर दो से काट पाएंगे हम दो बार, यही था, ठीक था कुछ। देखो एक बॉल है, हमने उसको 32 की हाइट से फेंका है, कितनी हाइट से, 32 की हाइट से। यहां से आपने बॉल को फेंका, कहां गई, जमीन पर, कहां आई, जमीन पर। पहला बाउंस लिया, ऊपर आएगी, पहला बाउंस लिया, फिर क्या होगा, ये दूसरा बाउंस लेगी, फिर नीचे जाएगी, तीसरा बाउंस लेगी और ऊपर आएगी, यही है ना। तो आपसे क्या कहा, पहला बाउंस, तो कहां आएगी, थ्री फोर्थ पर, फिर दूसरा बाउंस, फिर थ्री फोर्थ पर, फिर तीसरा बाउंस, फिर थ्री फोर्थ पर। थर्टी टू था, थर्टी टू था, हमने काट दिया, चार से आठ बार, चार से दो बार, दो से दो बार, कितना बन रहा है, तीन इंटू तीन नौ इंटू तीन सत्ताईस, सत्ताईस पर गया और अपॉन में क्या चल रहा है, टू। देखो कट पाएगा क्या कुछ, भाई पॉइंट में कट जाएगा, काट दो, दो से काटा, एक बार दो, तीन बार छह, कितना बच रहा है, वन, तो कितना आएगा, पांच बार दस। किस में है यूनिट, यूनिट क्या दी है, मीटर, तो कितना मीटर जंप आएगा, अब जो जंप आने वाला है वो आएगा 13.5 मीटर। कितना उछाल लेगी, 13.5 मीटर का उछाल लेगी। यदि आप पर स्टेप निकालना चाहते हो तो पर स्टेप भी आ जाएगा। कैसे आएगा, जैसे ये 32 था, अब 32 का ये कितना हो जाएगा, थ्री फोर्थ, तो 32 का थ्री फोर्थ निकाल दो, चार से आठ बार बत्तीस, आठ इंटू तीन, ये जाएगा 24 मीटर, जाएगा 24 मीटर जाएगा। फिर नेक्स्ट क्या होगा, 24 का थ्री फोर्थ कितना आ जाएगा, चार से छह बार, छह इंटू तीन अठारह मीटर आएगा। फिर नेक्स्ट जो आएगा, यहां जब बॉल होगी तो 18 का थ्री फोर्थ आएगा, आएगा तो इसका थ्री फोर्थ निकालेंगे, दो से दो बार, दो से नौ बार, नौ इंटू तीन सत्ताईस का आधा कितना आएगा, 13.5 यही आएगा। तो ये हम चाहें तो स्टेप बाय स्टेप अलग अलग उछाल ले सकते हैं, ठीक है ना, या फिर चाहें तो हम एक साथ ले लें। क्या करें, टोटल हाइट लिखी, first bounce, second bounce and third bounce, तीनों बाउंस लिखेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए चलें आगे की तरफ।